दोस्तों अगर आप भी चाते हो घर बेटे संगीत सीखना तो आज ही जाईए प्ले स्टोर में और इंस्टॉल करिए रियाजेप तो आज ही जाईए और इंस्टॉल करिए रियाजेप जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है तो आपका संगीत का सबसे सच्चा साथी रियाजेप नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश आपका फिर से स्वागत करता हूँ सुर्जंगम में और दोस्तों हूँ है शर्माओं किस किस को बताओं कैसे कैसे मैं सुनाओं सबको इसी गाने के अंदाज में एक भोले नात का भजन है भो डमरू बजाए अंग भस मी रमाए और ध्यान लगाए किस का नजाने वो डमरू आला अरे सब देवों में सब देवों में देवे वो निराला डमरू बजाए अंग भस मी रमाए और ध्याने लगाए किस का नजाने वो डमरू आला इसकेल आपको समझ में आई गया होगा एप शार्प है गा कोमल है ये पा है तो एप शार्प माइनर का इसकेल है शुरों की बाद करूँ तो सा रे कोमल गा कोमल मा पा और धा कोमल यानि रेगा धानी कोमल का प्रारूप है थाट भहरवी का आप कह सकते हैं और यहां तक अपना काम हो जाएगा धा कोमल पा मा गा रे सा और नीचे मंदर सब्तक में आओं तो दो सुर है नी कोमल और यह पानी सारे गा मा पदपा मगर वा मगरे मगरे सा तो यह सुर है रेगा धानी कोमल के हिसाब से पास सासे लेकर के धा कोमल तक नीचे नी और पा दो सुर है मंदर सब्तक में और इसमें एक विवादी सुर और है थाट भहरवी के अलावा रे शुद्ध का अंत्रा में हलका सा इसका इंपोर्टेंट रोल है ध्यान हो डमरू बजाए अंग भस मी रमाए और धाने लगाए किस का नजाने वो डमरू वाला नजाने वो डमरू वाला कि देखो हो डमरू वाला यह जो अंदाज है इसको आप देखिए क्या हुआ है बिल्कुल स्लोली यह सा है डमरू बजाए सारे सासा सारे सासा डमरू बजाए अंग भस मी रमाए और धाने लगाए किसका किसका तो किसका है वो नी और पापे आ रहा है और बाकी का काम जो है वो सा और रे पे हो रहा है हो डमरू बजाए जाने पापानी न जाने जाने वो डमर वाला पापानी नी सासा फेन Bardzo रे रे न जाने वो डमर वाला पापानी नी सासा पेन का आधान पार्ट होता है तो वाया स्लोली देख लीज़े है समझ में आ जाएगा डमरू बजाए अंग भस मीरामाई और ध्याने लगाए किसका नजाने वो डमरू आला पहले बार में रेपे नजाने वो डमरू आला फिर सापे ठैरे हैं ठीक है अब इसमें जैसे कि हम इसको एक एक बटन को बजा रहे हैं तो एक पैटन है लेकिन जब हम इसको फ्लो में बजाएंगे तो ऐसे भी किया जा सकता है रे और गा के साथ कंड लेकर के गाका कंड लिया है नजाने वो डमरू वाला नजाने वो डमरू वाला तो शुरुवात में सीखने के साब से आप कंड का यूज ना भी करेंगे तो चलेगा बाद में जब एक बार सुर आपके दिमाग में फिंगर्स पर बैड़ जाएं तो उसके बाद में फिर आप थोड़ा सा टच का जो कॉंसेप्ट है उसको यूज करिए ठीक है और उसके बाद में हो सब देवों में हो सब देवों में मा गाम अगरे साथ हो सब देवों में है सरे सरे सनी है सब देवों में हो सब देवों में है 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 सब देवों में नीनी सासा देव वो सारेगा, देव वो निराला, सारेगा, पामागरेगा साथ देखिए, हो सब देवों में, हाँ, सब देवों में, देव वो निराला, डमरू बजाए, अंग भस मी रमाए, और इध्धान लगाए किसका, नजाने मोडमरू आला, नजाने मोडमरू आला, यह हमार रास्ता ही पाड़ जाता है, अंत्रा की मैं बात करूँ, हो माथे परचंदा, जिसकी जटा में है गंगा, हो रहती, रहती, पहले यह लोगो माथे परचंदा, जिसकी जटा में है हो, माथे परचंदा, पाधा पामा मामा, जिसकी जटा में है गंगा, मामा मापा मागा गागा, पाधा पापा मा, और फिर उसमर में मापा मागा, मापा मागा हो माथे पर चंदा जिसकी जटा में है गंगा और फिर रहती सारे सानी रहती पारवती संग में रहती सारे सानी रहती पार सागा पारवती संग में सवारी सवारी ये रेशुद का सवारी है बुड़ा डंदा मैंने बता है ता विवादी सुर है रेशुद उसका यूज़ रहती पारवती संग में सवारी है बुड़ा डंदा रहती पारवती संग में सवारी है बुड़ा डंदा वो कैलाशी, एक अगला पैटन, वो कैलाशी, है अविनाशी, हो वो कैलाशी, मागा मागरे सा, नी नी सासा, पहने सर्पों, पहने सर्पों की माला, पहने सर्पों की माला, और फिर वही हो जाएगा, ठीक है, तो चलिए अंत्रावग हमें एक बार रिपीट करते हैं, विल्कुल स्लोली, हो माथे पर चंदा, ये कोड़ ले लिया, जिसकी जटा में है गंगा, रहती बार रहती पारवती संग में सबारी है बूठा नंदा, वापस देके रहती बारवती संग में सबारी मगारे है, है गंगारे गारे सा, है बूठा नंदा, वो कैलाशी, वो कैलाशी, नहीं, हाँ वो कैलाशी, मागा, नहीं, वो कैलाशी, वो कैलाशी, गामा गरे सा, फिर ये सारे सानी मागा मारे सारे सानी नेनी सासा ओ वो कैलाशी है अविनाशी पहने सासा पहने सरपों की माला सारे गा बमागा रे गासा रे गारे सा वो पहले वाला इपैटन है पहने सरपों की माला डमरू बजाए अंग भस्म डमरू बजाए अंग भस्मी रमाए और ज्याने लगाए किसका नजाने वोटम रूवाला और फिर बई चड़ाओ सब देवों में कामा गरे सा सब देवों में देवो निराला देवो निराला डमरू बजाए अंग भस्मी रमाए और ज्याने लगाए किसका जैसा भी आपको शुर है उनके साथ में आप जैसा चाहें खेल सकते हैं बस्ते रहिएगा मुश्कराते रहिएगा कैसा लगा मेरा प्रियास कमेंट जरू कर दीजेगा धन्यवाद